Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रमुख कृषि, भारत के प्रमुख अनुसंधान केंद्र। इसके पहले मैंने कृषि अनुसंधान केंद्र की लिस्ट और उसका जो वीडियो है वो बनाया था, आप उसे देख लीजिए। उसके बाद हम इंडिया के जो अन्य इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूट हैं उनको पढ़ेंगे। ये क्वेश्चन सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आता है, इसलिए हमें ये सारे इंस्टीट्यूट पता होने चाहिए कि कौन सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है। तो चलिए याद करते हैं। सबसे पहला है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। तो कृषि बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो ये कहाँ पर होगा? ये नई दिल्ली में होगा, क्योंकि नई दिल्ली राजधानी है। तो कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? नई दिल्ली में स्थित है। जितने भी एग्रीकल्चर से एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंस्टीट्यूट हैं वो मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन एक बार हम फिर से रिवाइज करेंगे। गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो गन्ना अनुसंधान केंद्र कोयम्बटूर में स्थित है। तमाकू अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो राजमुंदरी। हमने क्या याद किया था कि तमाकू राजा महाराजाओं के नाम से जो समय से है वो चला आ रहा है। तो तमाकू अनुसंधान केंद्र कहाँ पर होगा? राजमुंदरी आंध्र प्रदेश में होगा। और एकदम जो लोग तमाकू खाते हैं वो एकदम अंधाधुंध तरीके से खाते हैं, तो इस तरीके से कहाँ पर होगा? ये राजमुंदरी में होगा। फिर चीनी अनुसंधान केंद्र, चीनी का प्रोडक्शन यूपी में बहुत अधिक होता है, तो चीनी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर होगा? कानपुर में होगा। फिर डेयरी, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र करनाल हरियाणा, तो यहाँ पर दूध का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, तो ये संस्थान कहाँ पर होगा? करनाल हरियाणा में। फिर चमड़ा, केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान केंद्र, तो चमड़ा चेन्नई, चमड़ा से चेन्नई याद कर लीजिए। आप ऐसे भी याद कर सकती हैं कि जैसे जो जब भी चमड़े का जो प्रोडक्शन है वो जानवरों की खाल से अगर होता है तो इस उन जानवरों को कहीं से भी चैन नहीं होता है, उनको बहुत तकलीफ होती है। तो चमड़ा अनुसंधान केंद्र चेन्नई, अब आपको याद रहेगा। फिर केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो लखनऊ है। जो औषधि होती है वो एक तरीके से नहीं, लाखों तरीके से लाभदायक होती है। तो औषधि अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में स्थित है। फिर भारतीय मौसम अनुसंधान, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? पहले ये शिमला में था, फिर पुणे में स्थापित किया गया और उसके बाद वर्तमान में यह नई दिल्ली में स्थित है। तो सारे मौसम की जानकारी हमें कहाँ मिलेगी? राजधानी से मिलेगी, मतलब दिल्ली से मिलेगी। फिर रमन अनुसंधान संस्थान, रमन जो वेंकट रमन थे, जो एक बहुत ही महान साइंटिस्ट थे, उनके नाम पर इस इंस्टीट्यूट का नाम रखा गया। ये कहाँ पर स्थित है? बेंगलोर में स्थित है। फिर राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला, तो धातु ये मेटल वाले, मेटल के लिए है। यहाँ पर जो भी मेटल का मेटल को चेक किया जाता है तो राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला कहाँ पर है? जमशेदपुर में है। जमशेदपुर किस राज्य में आता है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और इसकी स्थापना किसने की थी अगर आपको ये पता है तो ये भी बताइए। फिर कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान, तो कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये अहमदाबाद में स्थित है। तो देखिए सभी जानते हैं कि अहमदाबाद में बहुत जो कपड़े का प्रोडक्शन होता है वो बहुत अधिक होता है। और जो कपड़ा होता है तो अगर आपने सुना होगा कि जो हमारी मौलिक आवश्यकताएं हैं तो रोटी, कपड़ा और मकान, तो रोटी के बाद क्या आएगा? कपड़ा आएगा। तो अब याद रहेगा आपको कि उद्योग अनुसंधान केंद्र कपड़ा का कहाँ पर है? अहमदाबाद में स्थित है। फिर राष्ट्रीय प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान, प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान है। अगर कोई भी संकट आ रहा है तो उसको प्रतिरोध करने का कार्य कौन करेगा? तो कैपिटल करेगी, तो नई दिल्ली में स्थित है। फिर भाभा एटॉमिक Research Institute, ये इसे बोलते हैं बार्क, ये कहाँ पर स्थित है? ये ट्रॉम्बे मुंबई में स्थित है, इसको आप याद कर लीजिए। फिर भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ पर स्थित है? पेट्रोल आप देखिएगा कभी भी आपको पेट्रोल पंप पास पास में नहीं मिलेंगे, वो एटलीस्ट एक दो किलोमीटर की दूरी पर ही होंगे। तो देहरादून, और वैसे भी पेट्रोल क्या बहुत दूर दूर मिलता है। आप देखिए कि हमें कुवैत, कतर ऐसी अर, अरेबियन कंट्री जाना पड़ता है लेने के लिए। तो भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ पर होगा? देहरादून में होगा। फिर अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान, अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान भी कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। अगर आप ऐसे संस्थान जो कॉमन है, जैसे नई दिल्ली में इतने सारे संस्थान हैं, तो आप इसकी एक लिस्ट प्रिपेयर कर लीजिए, तो उससे क्या होगा, आपको याद करने में बहुत आसानी हो जाएगी। फिर Tata Institute of Fundamental Research, Tata Institute of Fundamental Research की स्थापना 1945 में हुई थी और ये कहाँ स्थित है? मुंबई में स्थित है। फिर Indian Security Press, Indian Security Press कहाँ पर स्थित है? पुणे में स्थित है। तो देखिए हम देसी अपनी बुंदेलखंडी लैंग्वेज में क्या बोला जाता है कि पुड़ा बना लो पुड़ा, तो इसका मतलब क्या है, इसको हम ऐसे याद कर सकते हैं कि इंडियन सिक्योरिटी, अगर आपको कोई चीज़ सिक्योर तरीके से ले जानी तो आप छुपा के ले जाओगे, एकदम पैकेट, पैकेट कोई देसी लैंग्वेज में पुड़ा कहा जाता है, तो आप ऐसे याद कर लीजिए कि सिक्योरिटी प्रेस कहाँ पर स्थित है? पुणे में स्थित है। ओके। फिर केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान से अनुसंधान संस्थान, खाद्य प्रौद्योगिकी मशहूर, खाद्य प्रौद्योगिकी हम हमेशा मैसूर को कैसे रिलेट करते हैं? मशहूर से रिलेटेड करते हैं। तो जो भी फूड के प्रोडक्शन से रिलेटेड जो भी टेक्नोलॉजी होगी वो बहुत मशहूर हो जाएगी। तो खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? मैसूर में स्थित है। ये ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, इसको याद करिएगा। फिर केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की, ये रुड़की में स्थित है। तो रुड़की ये ऐसे लड़की रुड़की ऐसा कुछ एक राड़ा आ रहा है ना, तो केंद्रीय भवन भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? रुड़की। अब आपको तो पता ही होगा कि आईआईटी रुड़की में है, तो जब कोई हम सेंट्रल लेवल का कोई भवन बनवाएंगे तो ऐसे ही किसी से नहीं बनवा लेंगे, हम आईआईटी वालों को बुलाएंगे, तो आईआईटी रुड़की से याद कर लीजिए आप। फिर केंद्रीय कांच एवं कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय कांच तथा मृत्तिका अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में स्थित है। तो आप कांच और कोलकाता ऐसे रिलेट कर सकते हैं। फिर केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान, विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान ये कराईकुड़ी में स्थित है। फिर केंद्रीय यांत्रिक इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान ये दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में स्थित है। ये यांत्रिक इंजीनियरिंग का संस्थान है और वेस्ट बंगाल में स्थित है। फिर केंद्रीय नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान केंद्र अनुसंधान संस्थान तो ये भावनगर गुजरात में स्थित है। अब देखिए नमक कहाँ बनेगा तो समुद्री तट पर बनेगा, और समुद्र कहाँ पर स्थित है तो वो आपको पता है कि गुजरात तट पर स्थित है। इस तरीके से वैसे भी आपको पता होगा कि नमक सत्याग्रह हुआ था तो वो भी गुजरात में उसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। फिर भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर, इसका संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये तो नई दिल्ली में स्थित है। फिर भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान हैदराबाद, भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में स्थित है। तो देखिए पहले भूकंप आएगा, उसके बाद जब हद हो जाएगी तो हम पता करेंगे कि आखिर ऐसा हुआ क्यों है। तो हैदराबाद भूभौतिकी। फिर केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान, ये हमने कैसे याद किया था कि कासरगोड। अब सबके पास केसर तो हो नहीं सकता, तो गरीब आदमी अपना काम कैसे चलाएगा, तो वो नारियल से काम चलाएगा। तो केंद्रीय नारियल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? कासरगोड में स्थित है। फिर केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र, ये सब मैंने पहले कृषि कृषि अनुसंधान वाले में याद कराए हैं, आप वहाँ से देख लीजिएगा। केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र, तो शिमला की जो शिमला मिर्च है उसकी सब्जी अकेले अच्छी नहीं लगती, लेकिन आलू के साथ तो वो टेस्टी लगेगी। तो केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? शिमला में स्थित है। फिर दृष्टि विकलांग हेतु राष्ट्रीय संस्थान, देखिए जो लोग दृष्टिबाधित हैं, दृष्टि से विकलांग हैं, उनको दूर का तो दिखेगा नहीं, तो दूर का देखने में दिक्कत होगी, मतलब कहाँ होगा? देहरादून में स्थित होगा। अभी हमने पेट्रोलियम वाला Research Institute पढ़ा था, वो भी देहरादून में था। फिर पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? ये बेंगलुरु में स्थित है। ओके, फिर केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान, तो वन है वो भी इतने पास पास पे नहीं होते, थोड़ी दूर दूर पर होते हैं। और हमें रिसर्च करना है तो पहले हम एक वन का करेंगे, फिर फिर थोड़ी देर फिर थोड़े समय के बाद हम दूसरे वन का करेंगे, तो हम कहाँ जाएंगे? दूर जाएंगे, तो दून, देहरादून।
फिर भारतीय लोह अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? रांची में स्थित है। लोह अनुसंधान केंद्र रांची, रांची झांसी, ऐसा कुछ याद कर सकते हैं आपकी जो झांसी की रानी थी उन्होंने क्या किया था? लोहा लिया था अंग्रेजों से। तो लोह अनुसंधान केंद्र आपको झांसी नहीं, आपको याद रखना है रांची। ओके, फिर केंद्रीय ईंधन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये जलगोड़ा में स्थित है। खनन अनुसंधान केंद्र ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद करिए। जो खनन है, जो मिनरल्स हैं, उनमें वो, उनमें हमेशा बहुत अधिक धन होता है। तो खनन खनन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? धनबाद में स्थित है। धनबाद किस स्टेट में आता है? तो ये झारखंड में आता है। फिर भारतीय सर्वेक्षण विभाग, अब हमने अभी क्या पढ़ा था, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था आपको, वन वन हम दूर दूर पर ऐसे इनका मेजरमेंट करेंगे, तो देहरादून में स्थित है। तो आप देखते होंगे हमेशा दो साल तीन साल के अंतर्गत आपको ऐसा सुनने में मिलेगा कि वन सर्वेक्षण आया है, वन सर्वेक्षण की रिपोर्ट आई है। तो वो इसका संस्थान भी कहाँ पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। फिर भारतीय मौसम वैधशाला, ये मौसम वैधशाला है ना कि मौसम विभाग, क्योंकि मौसम विभाग हमने दिल्ली में पढ़ा था। फिर भारतीय मौसम वैधशाला कहाँ स्थित है? ये पुणे में स्थित है। जीवाणु प्रौद्योगिकी संस्थान ये चंडीगढ़ में स्थित है, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। फिर प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान ये गांधीनगर में स्थित है। जो इम्पोर्टेंट है मैं आपको वही बता रही हूँ। जैसे राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान ये कहाँ स्थित है? पणजी। अब देखिए समुद्र तो गोवा में भी है, तो गोवा, गोवा में जो पणजी है वहाँ पर स्थित है राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान। डीजल लोकोमोटिव वर्क कहाँ पर स्थित है? वाराणसी। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स स्थित है वाराणसी में। ओके, फिर कुछ और इंस्टीट्यूट हैं जैसे कि भारतीय रासायनिकी जैविकी संस्थान, ये कहाँ पर स्थित है? भारतीय रासायनिकी जैविकी संस्थान कोलकाता में स्थित है। इसमें और जो पूछा गया है पेपर में वो पूछा गया है, हाँ सीसीएमबी वाला, कोशिकीय एवं आणविक जीव विज्ञान संस्थान, cellular and molecular biology science centre, ये कहाँ पर स्थित है? ये हैदराबाद में स्थित है। ये भी आपको याद रखना है क्योंकि ये मैसूर वाले में और हैदराबाद वाले में कंफ्यूजन होता है, तो इसको आप ध्यान से याद करिए। फिर भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग, अब सबसे पहले सबसे पहले अगर कोई भी चीज़ शुरू होगी और आपको उसका आंसर बिल्कुल भी नहीं पता तो आप उसे कोलकाता लगा सकते हैं, क्योंकि अंग्रेज जो कुछ भी लेकर आए, जैसा भी हर वो इनोवेशन जो उनके टाइम पे शुरू हुआ वो कोलकाता में शुरू हुआ। फिर केंद्रीय जूट, जूट तो सर्वाधिक यहीं पर वेस्ट बंगाल में होता है, तो जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में स्थित है। फिर ये भी क्वेश्चन आया है, centre for DNA fingerprinting and diagnostics, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये भी हैदराबाद में स्थित है। तो आप एक लिस्ट बना लीजिए कि हैदराबाद में कौन-कौन से रिसर्च इंस्टीट्यूट है।
फिर चावल अनुसंधान केंद्र हम पहले पढ़ चुके हैं, ये कटक में स्थित है। चावल कैसा जाएगा? कटक जाएगा, अटक जाएगा। दलहन दलहन अगर हमें कोई बोलता है कि दाल खाओ, दाल में प्रोटीन होता है, तो हम उस कान से उसकी बात सुनते ही नहीं हैं। तो दलहन शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? कानपुर में स्थित है। इस तरीके से हमने ये रिसर्च इंस्टीट्यूट देखे हैं। आप इसको दो से तीन बार रिवाइज कर लीजिए और आप इसकी लिस्ट बना लीजिए कि कॉमन कॉमन कौन से इंस्टीट्यूट है, जैसे दिल्ली में कौन कौन से हैं, हैदराबाद में कौन कौन से हैं, बेंगलोर में कौन कौन से हैं, तो आपको डेफिनेटली याद हो जाएगा। Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है और आपको लग रहा है इससे कुछ आपको लाभ है तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। Okay, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।